हेलो, कैसे हैं आप सब? मैं gurpreet आज मैं इस वीडियो में लेके आई हूँ अपना हेयर केयर पार्ट सेकंड, जो मैं फर्स्ट पार्ट में ऑयलिंग का जो मैं अपलोड कर चुकी हूँ, आप चेक कर सकते हैं hair oiling. And second part जो मैं करती हूँ, जो पर्सनली यूज़ करती हूँ, मैं वो बताने वाला हूँ। इसमें मैं हेयर मास्क यूज़ करती हूँ। एंड मुझे बहुत सारे कमेंट्स आते थे कि आप अपने हेयर्स में क्या अप्लाई करते हैं, आपके हेयर्स इतने लॉन्ग कैसे हैं। एंड जो मैं पर्सनल यूज़ करती हूँ सिर्फ वही बता रही हूँ, मैं कुछ भी जो नहीं यूज़ करती हूँ उसमें कोई सर्च करके नहीं बता रही। सो, सबसे ज़्यादा यूज़ करती हूँ मैं कर्ड। अगर कर्ड मैं एज अ conditioner भी यूज़ करती हूँ, इसमें मैं मास्क बना रही हूँ। अगर मैं conditioner नहीं अप्लाई करती तो मैं एज अ कर्ड को conditioner की तरह अप्लाई कर लेती हूँ। सबसे पहले मैं ले रही हूँ कर्ड। आप कर्ड ले सकते हैं, जितना आपके हेयर की लेंथ है आप उसके हिसाब से ले सकते हैं। इसमें मैं अपने लेंथ के हिसाब से हेयर के, तो मैंने हाफ बाउल लिया है कर्ड। एंड आपको पता ही है कर्ड इतना इतना अच्छा है, आप खाने में भी आपको जो है आपके हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है, तो आपके ऐसे ही आपके हेयर्स के लिए भी है, जो कर्ड है वो बहुत अच्छा है। तो अगर आप इसमें जो मैं यूज़ कर रही हूँ, अगर आपको ऐसा कोई भी इंग्रेडिएंट्स आपने यूज़ नहीं करना तो आप सिर्फ कर्ड भी अप्लाई कर सकते हैं, उससे भी आपके स्कैल्प जो है वो आपका सही होगा, डैंड्रफ हटेगा। एंड जो सेकेंड है वो है olive oil. Olive oil आपके लिए, आपके हेल्थ के लिए एंड आपके हेयर्स के लिए, आपकी स्किन के लिए बहुत ही एसेंशियल है। तो आप इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, अगर मैं फ़ायदे गिनाने लग जाऊंगी तो मैं शायद वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो ये बहुत ही ज़रूरी है आपके हेयर्स के लिए। अब हेयर्स की वीडियो बना रहे हैं तो मैं सिर्फ हेयर्स की बात करूंगी। तो हेयर्स के लिए आपके बहुत ज़रूरी है, आपके हेयर ग्रोथ करता है, आपके ब्लैक हेयर कर, करता है एंड ये बहुत ही ज़रूरी है बालों के लिए एंड आपके हेल्थ के लिए तो ज़रूरी है ही। तो अब जो नेक्स्ट है वो है caster oil. ये caster oil है, आप इसके भी फ़ायदे आपको पता ही होंगे, अगर नहीं पता तो अगर आप इसकी वीडियो भी सर्च करने जाएं तो इसके इतने सारे फ़ायदे हैं, इतने सारे फ़ायदे हैं, अगर फ़ायदे गिनने लग जाओ तो बहुत लंबी लिस्ट हो जाएगी। तो जो मेन है हेयर्स के लिए वो ये है कि आपके जो बाल हैं वो लॉन्ग करता है, स्ट्रॉन्ग करता है, ब्लैक करता है, शाइनी करता है एंड बहुत सारे आपके जो रीग्रोथ होती है हेयर्स में, तो ये बहुत ही ज़रूरी है caster oil. इसमें सिर्फ आप caster oil भी यूज़ कर सकते हैं, कोई सी भी कोकोनट ऑयल में मिला के या आलमंड ऑयल में मिला के आप इसका सिर्फ ऑयलिंग भी कर सकते हैं। तो ये हो गया caster oil. एंड इसके साथ जो मैं एक चीज़ और ऐड करती हूँ वो है विटामिन ई के कैप्सूल्स। ये भी बहुत ज़रूरी है आपके हेयर्स के लिए एंड इसको भी मैं ज़रूर अप्लाई करती हूँ, लेकिन मैं रोज़ अप्लाई नहीं करती, कम से कम मैं मंथ में टू टाइम्स अप्लाई करती हूँ, मैं ज़्यादा इसको अप्लाई नहीं करती विटामिन ई के कैप्सूल। एंड हाँ, मंथ में two times, one two times मैं यूज़ कर लेती हूँ इसको। तो ये भी आपके स्कैल्प के लिए बहुत ज़रूरी है एंड आपके हेयर्स के लिए भी बहुत ज़रूरी है।
तो अब हेयर मास्क रेडी करते हैं। अब इसमें कितना कितना ऐड करना है, इसमें दो स्पून मैं टू स्पून सिर्फ लेती हूँ caster oil, दो ही स्पून लेती हूँ olive oil and two capsule vitamin E के। तो मैंने इसमें castor oil and olive oil double boiling करके इसको मिक्स कर लिया है। मैंने डायरेक्ट गर्म नहीं किया है, आप इसको डबल बॉइलिंग ही करें। एंड उसके बाद मैं दो कैप्सूल इसमें विटामिन ई के कैप्सूल ऐड करूँगी। ये मैंने दो कैप्सूल विटामिन ई के ऐड कर लिए हैं इसमें। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। अब Olive oil जो है, caster oil सब मिक्स हो गया है इसमें अच्छी तरह से। तो अब इसको मैं अप्लाई करती हूँ। तो मैंने अपने हेयर्स को टू पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है। उसके बाद अपने हेयर्स को आप एक साइड में टाई कर लीजिए, क्योंकि ज़्यादा खुले होंगे आप, मैं तो नहीं कर पाती, आप अपना देख लीजिए, क्योंकि वैसे तो मम्मी यूज़ करते हैं, तो आज मैं अपने आप अप्लाई करने वाली हूँ। तो इसको मैं कॉटन की हेल्प से यूज़ करूँगी। कॉटन की हेल्प से यूज़ करें, उसकी आपके जो रूट्स तक है वो आपके रूट्स तक पहुंच जाएगा एंड आपको आसानी भी होगी एंड आपका जो मास्क है वो आपका वेस्ट भी नहीं होगा, गिरेगा नहीं। जो Olive oil है, caster oil है, उसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। इसमें विटामिन ई का कैप्सूल भी मैंने यूज़ किया है, उसके भी बहुत सारे यूज़ हैं। एंड आपके बाल शाइनी करता है, स्ट्रॉन्ग करता है, तो caster oil भी आपके लिए बहुत ही यूज़फुल है हेयर्स के लिए। एंड ये जो है अब मैं पहले नहीं यूज़ करती थी, जो मैंने पहले बताया है, तो अब मैं इसको ज़्यादा यूज़ करती हूँ, क्योंकि इससे ही आपके जो बाल हैं वो ज़्यादा आपके स्ट्रॉन्ग रहेंगे। तो आप इसको रेगुलर यूज, रेगुलर नहीं, आप इसको वीक में वन टाइम इसको यूज़ कर सकते हैं आप।
मेरे से अच्छे से लग नहीं रहा है क्योंकि मैंने कभी लगाया नहीं अपने आप, तो आप किसी और से लगवा सकते हैं। मैं पूरे में ही अप्लाई करने जा रही हूँ, मेरे से हाफ में तो नहीं हो रहा। vitamin e capsule के बहुत सारे फ़ायदे हैं। आप इसको फेस पे भी अप्लाई कर सकते हैं, हेयर्स में भी अप्लाई कर सकते हैं एंड caster oil भी आप इसको फेस पे भी एंड हेयर्स में दोनों में बहुत ही यूज़फुल है, बहुत ही बेनिफिट है इसके। तो आप ये बहुत ही ज़रूरी है, आप इसको नॉर्मली लगा भी सकते हैं फेस में भी डेली एंड हेयर्स के लिए तो अच्छे हैं ही। आप जब ये मास्क अप्लाई करें उसके पहले ही आपके जो हेयर्स हैं वो आपके साफ़ होने चाहिए। ये नहीं कि आप हफ्ते पहले आपने सिर धोया है तो उसके बाद इसको अप्लाई करें तो आपके बाल और भी ज़्यादा ख़राब हो जाएंगे, क्योंकि आप जब hair oiling करते हैं तब भी आपको आपके बाल इतने गंदे नहीं होने चाहिए। हेयर वॉश के बाद आपको hair oiling करनी चाहिए, क्योंकि आपने बाद में तो बाल धुलने ही है, उसके पहले भी आप आपके ज़्यादा ये नहीं कि आप पहले बाल धुल रहे हैं उसके बाद ऑयलिंग कर रहे हैं, लेकिन आप इतने भी आपके बाल गंदे नहीं होने चाहिए, नहीं तो आपके बाल और भी ज़्यादा डैमेज हो जाएंगे। मैंने हेयर्स में अप्लाई कर लिया है स्कैल्प पे एंड अब हेयर्स में अप्लाई करूँगी। तो बहुत ही टफ है अपना खुद लगाना। आप अगर किसी को आप किसी की हेल्प ले सकते हैं तो वो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि मैंने कभी अपने आप अप्लाई, अप्लाई नहीं किया है। तो मैं आज मैंने सिर्फ वीडियो के लिए अपना आप अप्लाई कर रही हूँ, तो आप किसी की हेल्प ले सकते हैं।
लेकिन आप इस मास्क को दो बार आप अप्लाई कर सकती हैं हफ़्ते में, ये नहीं है कि आप, लेकिन ज़्यादा भी यूज़ नहीं करिए, क्योंकि कोई भी चीज़ है तो ज़्यादा आप यूज़ करेंगे तो वो फिर हार्म कर ही देती है। तो ये नहीं कि आप इसको कंटिन्यूस लगाए जा रहे हैं तो ये अच्छा है, क्योंकि ज़्यादा hair oiling करना भी आपके हेयर्स को ख़राब करती है। आप hair oiling भी उतनी कीजिए जितनी आपके हेयर्स में ऑब्जर्व हो जाए। अब मैं हेयर्स में अप्लाई करती हूँ। अब इसको जो एंड्स तक है अपने बालों के, उसमें भी आप ज़रूर अप्लाई करिए। इसको मैं अच्छे से अप्लाई कर रही हूँ। तो ये अप्लाई मैंने कर लिया है, ये देखिए। तो ये अप्लाई हो गया पूरे हेयर्स में। अब आप इसको टाई नहीं करें, आप इसको खुला ही रहने दें तो ज़्यादा अच्छा है। आप इसको टाई ना करें। एंड मैं इसको ज़्यादा देर नहीं, मैं इसको कम से कम एक घंटा ही रखूँगी, उसके ज़्यादा मैं नहीं रख सकती क्योंकि बहुत ज़्यादा हैवी हो जाता है। एंड हेयर वॉश करने के बाद मिलते हैं हम। तो गैस मैंने हेयर वॉश कर लिया है एंड ये बहुत ही आप देख सकते हैं, बहुत ही सिल्की एंड शाइनी हेयर्स हो गए। आप इसको नॉर्मली आप इसको यूज़ कर सकते हैं एंड इसके साथ आपका हेयर फॉल भी कम होगा एंड आपके हेयर्स बहुत स्ट्रांग हो गए एंड बहुत जल्दी आपके जो बाल थिन हैं वो बहुत जल्दी थिक हो जाएँगे।